एक गाउं में एक साधू रहते थे जो दिन रात कड़ी तपस्या करते थे और उनका भगवान पर अटूट विश्वास था एक बार गाउं में भयन करते इज बारिश हुई बढ़ते हुए पानी को देखकर गाउं वाले सुरक्षित स्थान पर जाने लगे लोगों ने उस साधू को सुरक्षित स्थान पर चलने को कहा लेकिन साधू ने यह करकर मना कर दिया कि तुम लोग जाओ मुझे मेरे भगवान पर पूरा भरोसा है वे मुझे बचाने जरूर आएंगे दीरे दीरे पूरा गाउं पानी से लबालब हो गया और पानी साधू के घुटनों तक आने लगा तब ही वहाँ पर एक गाड़ी आए और उसमें सवार व्यक्ती ने साधू को गाड़ी में आने के यह कहा लेकिन साधू ने फिर यह करकर मना कर दिया मुझे तुम्हारे कोई आवश्यक्ता नहीं मुझे मेरा भगवान जरूर बचाने आएगा गाड़ी वाला वहाँ से चला गया पानी बढ़ने लगा और साधू भगवान को याद करने लगा तब ही वहाँ पर एक नावाई बचावकर्मी ने कहा साधू ने कहा मेरे भगवान मुझे बचाने जरूर आएगे तुम यहां से चले जाओ पचावकर्मी ने कहा गुरूवर मुझे अन्य लोगों को भी सुरक्षित स्थान पर पहुँचाना है आप समय बर्बाद मत कीजिए जल्दी आये लेकिन साधू ने अपनी चिप नही छोड़ी आगेरकार बहनाव बाला अन्य लोगों को भचाने के लिए वहां से चला गया कुछ ही देर बाद साधू बाड में बह गए और उनकी मृत्यू हो गई मरने के बाद साधू जब स्वर पहुँचे तुम ने भगवान से कहा है भगवान मैंने कई वर्षों तक तपस्या की और आप पर इतना विश्वास किया लेकिन आप मुझे बचाने नहीं आये भगवान ने कहा मैंने तुम्हें बचाने एक बार नहीं बल्कि तीन बार प्रहत न किया तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे पास लोगों को गाड़ी को और नावर को किसने बेजा तब